नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं मोस्मी जूस पीने के फायदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो मौसमी का जूस पीने में स्वादिष्ट के साथ स्वास्ते के लिए काफी फायदिमन माना जाता है मौसमी का जूस पीने से सरीर में एनरजी बनी रहती है साथ ही कई बिमारिया भी दूर होती है क्योंकि मौसमी का जूस पोसक तत्व से भरपूर होता है मौसमी के जूस में विटामिन A, विटामिन C, केलिसम, कार्बोहईडरेट, फोस्पोरस और पोटेशम जैसे ततो पाए जाते हैं साथी मौसमी में एंटी ओक्सिडेंट, एंटी बैक्टिरियल, एंटी फंगल जैसे गुण भी पाए जाते हैं जो एक अच्छे स्वास्ते के लिए बेहद जरूरी होते हैं, लेकिन मौसमी का जूस आपके लिए तभी लाबदायक साबित होता है, जब आप उसका सेवन सही समय पर करते हैं आईए जानते हैं मौसमी का जूस पीने का सही समय क्या है दोस्तो मोसमी जूस पीने का सही समय के बारे में जानते हैं दोस्तो मोसमी के जूस का सेवन सुबह के नास्ते में या दोपहर के भुजन के बाद करना चाहिए हा लेकिन मोसमी के जूस का सेवन सुबह खाली पेट या रात में नहीं करना चाहिए क्योंकि सुबह खाली पेट या रात में मौसमी के जूस का सेवन करने से स्वास्ते को काफी नुकसान पहुचाता है दोस्तो आईए जानते हैं मौसमी जूस पेने के फाइदों के बारे में मौसमी में विटामिन C की अच्छी मात्रा पाई जाती है इसलिए इसका सेवन करने से रोग परती रोधक चमता मजबूत होती है जिससे आप कई बिमारियों की चपेट में आने से बच सकते हैं मौसमी के जूस का सेवन वजन कम करने में मददगार साबित होता है क्योंकि मौसमी का जूस कम कैलोरी और कम फेट युक्त होता है जाता हैं क्योंकि मौसमी में फाइबर की अच्छी मात्रा पाई जाती हैं इसलिए इसका सेवन करने से कब्ज की सिकाद से छुटकारा मिलता हैं मौसमी के जूस का सेवन आखों के लिए बेहद फायदिमन माना जाता हैं क्योंकि मौसमी के जूस में एंटी ओक्सिडेंट गु ज़्यादा तर लोगों में पाचन सम्मंदी समस्या देखने को मिलती हैं लेकिन अगर आप मौसमी के जूस का सेवन करते हैं तो इससे पाचन तंत्र मजबूत होता हैं साथी पाचन सम्मंदी कई परेसानिया भी दूर होती हैं मौसमी के जूस का सेवन इसकीन के लिए काफी फाइदिमन माना जाता हैं क्योंकि मौसमी के जूस में विटामिन C की अच्छी मातरा पाई जाती हैं इसलिए इसका सेवन करने से इसकीन सम्मंदी कई परेसानिया दूर होती हैं दोस्तो अर्थराइटिस की सिकायत होने पर मौसमी जूस का सेवन काफी फाइदिमन माना जाता हैं क्योंकि मौसमी के जूस में एंटी इन्फलेमेटरी गुण मोचूद होता हैं इसलिए इसका सेवन करने से दर्द और सूजन से निजात मिलता हैं दोस्तो आईए जानते हैं मौसमी जूस पीने के नुकसान के बारे में दोस्तो जिन लोगों को सिट्रस एसिड से एलर्जी होती हैं उनको मौसमी के जूस का सेवन नहीं करना चाहिए मौसमी के जूस का अधिक सेवन करने से सरीर में आयरन की मात्रा को बढ़ा सकता हैं जिसकी वज़े से कई गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता हैं मोस्मी के जूस का अधिक मातरा में सेवन करने से किर्णी सम्मंदी बिमारी हो सकती हैं क्योंकि मोस्मी के जूस में पोटेसम की अधिक मातरा पाई जाती हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें